हेलो एस्पायरेंट्स, कैसे हो सब? बढ़िया। आज की वीडियो में अपन बात करेंगे कि जो लास्ट के जो छह महीने अपने पास में बचे हुए हैं उनमें अपनी नीट को लेकर क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए। जैसा आप लोग सब जानते हो कि एग्जाम फोर्थ मई को होना है, हमारे पास कितना समय है, ठीक है, तो अक्टूबर तो खत्म हो ही चुका है, नवंबर स्टार्ट होने वाला है, तो अपन देखें तो छह महीने अपने पास में हैं, ठीक है। और तुम दिल की बात पूछोगे तो इफेक्टिवली मैं बात करूं तो अपने पास में छह महीने नहीं है यार, है ना, छह महीने पूरे नहीं है। अभी नवंबर अपना स्टार्ट होगा, दिवाली आ जाएगी, ठीक है, और आ ही गई दिवाली तो ठीक है, तो पांच सात दिन तो मान लो गई दिवाली के, न्यू ईयर आएगा, ठीक है, तो वहां एक दो दिन तो मानो, मकर मकर संक्रांति आएगी, पतंग वतंग उड़ाओगे तुम लोग भी, ठीक है, फिर आपकी होली आ जाएगी, भी सर्दियों में एक दो दिन जुकाम भी लगेगी। तो मैं बता रहा हूँ इफेक्टिवली पूरे छह महीने नहीं है, ठीक है, सही मोटी मोटी बात यह है कि पूरे छह महीने भी नहीं, मतलब सीधी सी बात है, टाइम बहुत कम बचा है। अच्छा, तो क्या अब हम पढ़कर सिलेक्शन की ओर करीब जा सकते हैं क्या? तो देखो जवाब तो ये है कि मैं मान के चल रहा हूं कि आप बिल्कुल जीरो पे तो नहीं हो, ठीक है। अगर आपने ग्यारहवीं बारहवीं पास कर रखी है तो जीरो, मतलब जीरो पे तो नहीं हो यार, बिल्कुल टर्म्स तो पता ही है तुम लोगों को, ठीक है। चलो, तो क्या आप अभी अभी अगर आप डिसिप्लिन के साथ में सीरियस होते हो तो क्या आप कर सकते हो? बिल्कुल आप कर सकते हो, बट वो डिपेंड करता है ना कि आप कितने मतलब उसको लेके सीरियस हो, ठीक है। क्योंकि बहुत सारे लोग जो है जितनी देर मोटिवेशन चलता है उतनी देर मोटिवेटेड रहते हैं और फिर वो ही, ठीक है, अपना इंस्टाग्राम पे रील स्क्रॉल करना ये सब, फिर तो नहीं होगा भाई, सिंपल सी बात है ना। तो पढ़ाई करोगे तो होगा, नहीं करोगे तो नहीं होगा। अब आपके लास्ट छह महीने में स्ट्रेटजी होनी क्या चाहिए जो लोग सीरियसली चाहते हैं कि भैया हमारा सिलेक्शन हो जाए, ठीक है, मैं उनसे बात कर रहा हूं जो ये चाहते हैं कि हमारा सिलेक्शन हो जाए, हमें हर साल नीट एस्पिरेंट बन के नहीं रहना या फिर कोई और फील्ड में हमें नहीं जाना, हमें एमबीबीएस करना है, मेडिकल फील्ड में ही जाना है, हमें नीट क्लियर करना है, तो सीरियस आपको होना पड़ेगा दोस्त, ठीक बात है। ये छह महीने सीरियस हो जाओगे, आगे की लाइफ थोड़ी सी आसान हो जाती है, ठीक है। वरना आप अगर ये चाहते हो कि भाई हम दूसरी फील्ड में ट्राई कर लेंगे, वहां और ज्यादा मुश्किलें आ जाती हैं। और तुम लोगों को अगर नहीं पता तो किसी से पूछ के देख लेना, जो गवर्नमेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करते हैं उनको पूछ के देखना, अलग माहौल है उधर, ठीक है। आ जाओ, बायोलॉजी की मैं बात करता हूँ, अपने पास में तीन ही सब्जेक्ट हैं, ठीक है। अपन करने को इनको डिवाइड कर सकते हैं कि भाई बोटनी बना दो, जूलॉजी बना दो, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री, ऑर्गेनिक, फिजिकल, ठीक है, फिजिक्स में भी अलग अलग, नहीं ऐसा नहीं है। इफेक्टिवली देखें तो तीन ही सब्जेक्ट हैं भाई अपने पास में, ठीक है। कौन से हैं? बायोलॉजी की मैं बात कर लूं तो बायोलॉजी का सिंपल सा फंडा है यार, बायोलॉजी का फंडा बहुत सिंपल है। करना क्या है आपको? करना आपको यह है कि आपको पहले डिटेल लेक्चर्स करने पड़ेंगे, कॉन्सेप्ट समझना पड़ेगा बायोलॉजी के अंदर, डिटेल लेक्चर्स करने पड़ेंगे आपको।
सिंपल बात है भैया। डिटेल लेक्चर्स करने के बाद ही आपको एनसीईआरटी की जो लाइंस है वो समझ में आती हैं, उसके बाद में आपको एनसीईआरटी जो है वो करनी पड़ेगी। एनसीईआरटी की लाइंस आपको समझनी है, भैया समझ लिया हमने। और क्या करें, मैंने कहा एक एनसीईआरटी एग्जाम्पलर आती है और उसकी पीडीएफ आपको गूगल वूगल पे मिल जाएंगी, ठीक है, उसके क्वेश्चंस कर लीजिए आप एक तो, ठीक है, एग्जाम्पलर के क्वेश्चन करो, है ना, एग्जाम्पलर के क्वेश्चन आप कर लीजिए, ठीक है, पीवाईक्यू कर लीजिए, ठीक है, और कुछ और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लीजिए, जो हम भी एक नई वीडियो सीरीज लेके आएंगे जिसमें आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस करवाएंगे, ठीक है। तो बायोलॉजी के अंदर बहुत सिंपल फंडा है, ठीक है, और लोगों को लगता है बायोलॉजी बहुत आसान है और वो इसको इतना सीरियस नहीं देते कि हम बायोलॉजी तो आती है, और मैं आपको बताता हूँ धोखा बायोलॉजी देती है फिर लास्ट में, क्योंकि फिजिक्स का तो पहले से पता है भाई, फिजिक्स तो हमें नहीं आती, वो तो पहले से पता है, लेकिन बायोलॉजी ये लगते हुए कि हमें आती है और उसके बावजूद उसके अंदर मार्क्स नहीं आते, ये बायोलॉजी की खासियत है। तो बायोलॉजी पर फोकस रखना भैया, ऐसा मत समझना कि ये तो बहुत, ये तो सभी कर लेते हैं, नहीं, नहीं होती भाई सबसे, ठीक। आ जाओ केमिस्ट्री की बात करते हैं। तो यार केमिस्ट्री के अंदर अपन उसको तीन भागों में बांटते हैं। इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री की जहां तक मैं बात करूं तो सिलेबस जो वो काफी हद तक रिड्यूस कर दिया गया है, ठीक है, काफी सिलेबस जो वो हटा दिया गया है। तो अब जो बचा सिलेबस उसको आपको बहुत अच्छे से करना है, ठीक है, ऐसा नहीं कि बहुत हार्ड पेपर आने वाला, नहीं, ठीक है, पेपर जो का लेवल जो है वो एनसीईआरटी बेस्ड ही रहेगा, लेकिन आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है। और यहां पर जो केमिस्ट्री की मैं बात करूं तो इनऑर्गेनिक जो केमिस्ट्री वाला पोर्शन है, आईओसी वाला पोर्शन है, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री जो है उसके अंदर आपको एनसीईआरटी को इंपॉर्टेंस देनी पड़ेगी, एनसीईआरटी को इंपॉर्टेंस देनी पड़ेगी। जब आप इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री की एनसीईआरटी खोलोगे तो आपको चैप्टर्स के बीच में क्वेश्चंस मिलेंगे, ठीक है, जैसे पैराग्राफ खत्म हो उसके बाद क्वेश्चंस मिलते हैं, चैप्टर के अंदर ही क्वेश्चन मिलते हैं, उन क्वेश्चंस को करिए। वहां पर आपको एग्जाम्पल्स भी देखने के लिए मिलेंगे, और वो मैं आपको बता दूं डायरेक्ट उन एग्जाम्पल से, उन क्वेश्चन से एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है। तो चैप्टर के बीच में जो क्वेश्चंस हैं और जो एग्जाम्पल्स है एनसीईआरटी वाले, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके अंदर आईओसी के अंदर, ठीक है। और ऑफ कोर्स आपको इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के लिए आपको डिटेल लेक्चर्स तो करने ही पड़ेंगे, वरना तो एनसीईआरटी समझ में नहीं आएगी, है ना। तो जब जब भी आपको एनसीईआरटी समझनी है भैया, डिटेल लेक्चर्स आपको पहले करने पड़ेंगे, ऐसे नहीं समझ में आती, सिंपल बात है। प्लस क्वेश्चन प्रैक्टिस तो है ही, पीवाईक्यू, पीवाईक्यू और प्लस क्वेश्चन प्रैक्टिस। इधर उधर की बातें अपन को नहीं करनी है यार, छह महीने में, छह महीने, छह महीने ही है अपने पास में, तो इधर उधर की बातें नहीं करनी है, स्टिक टू, अपने को टू द पॉइंट बात करनी है, स्टिक रहना है पॉइंट्स पे, ठीक है, इधर उधर की बातों पर अपन को ध्यान नहीं देना है, ठीक बात है। भूल जाओ भैया छह महीने, ठीक है, किधर क्या चल रहा है, सोशल मीडिया पे क्या चल रहा है, उधर क्या चल रहा है, कौन सी मीम वायरल हो रही है, सारी चीजें भूलनी पड़ेंगी, ठीक है, छह महीने की बात है।
बात करूंगा ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की, तो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री यार जब पढ़ते हैं उतनी देर आसान लगती है और उसके बाद में भूल जाते हैं। और सबसे बड़ी बात ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के क्वेश्चंस नहीं बनते, पढ़ते हैं तो सब सब समझ में आ रहा होता है ना, सब बढ़िया बढ़िया लगता है, लेकिन जैसे ही क्वेश्चन आता है तो वो क्या है, मल्टीपल कॉन्सेप्ट जो है उनको यूज करके आया हुआ होता है क्वेश्चन, तो हालत खराब हो जाती है। तो आपकी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री जो है इसके अंदर मैं कहूंगा आपको कि यहाँ पर आपको कॉन्सेप्ट समझने के बाद में क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। कॉन्सेप्ट प्लस क्वेश्चंस आपको यहाँ पर ज्यादा से ज्यादा करने होंगे ताकि आपको चीजें जो है वो दिमाग में, ठीक है। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के लिए भी मैं कहूंगा आपको कि जो एनसीईआरटी की जो चैप्टर्स के बीच में जो क्वेश्चंस हैं वो आप करिए, आपको बेनिफिट होगा, ठीक है। और ऑफकोर्स फिजिकल केमिस्ट्री जो है आपकी लास्ट फिजिकल जो है इसके अंदर तो आपको फिजिक्स वाला सा ही खेल है सारा, ठीक है। यहाँ पर concept plus question, concept plus questions. क्या भैया फिजिकल केमिस्ट्री के लिए हमें एनसीईआरटी प्रीफर करनी चाहिए? तो मैंने कहा कि आपको एनसीईआरटी पर ज्यादा फोकस, मतलब ऐसा एनसीईआरटी की लाइंस देख लेना अगर टाइम हो तुम्हारे पास, लेकिन ज्यादा आपको कॉन्सेप्ट और क्वेश्चंस पे फोकस रखना है फिजिकल केमिस्ट्री में। सेम मैं फिजिक्स के लिए कहूंगा कि आपको फिजिक्स में भी कॉन्सेप्ट सीखो और ज्यादा से ज्यादा क्या करो, क्वेश्चन प्रैक्टिस करिए, ज्यादा ज्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करिए। क्या हमें एनसीईआरटी पढ़ने की जरूरत है? मैंने कहा नहीं है, ठीक है। कोई दो एक दो क्वेश्चन आएगा एनसीईआरटी की लाइन से उठ के आएगा, नहीं करोगे फिजिक्स में तो भी काम चलने वाला है भैया तुम्हारा, क्योंकि तुम लास्ट छह महीने से देख रहे हो, छह महीने के लिए देख रहे हो ना वीडियो, तुम बस ग्यारहवीं क्लास में थोड़ा ना फाउंडेशन के लिए भैया, मैं दो साल है हमारी तुम बस नीट का एग्जाम नहीं है ना, छह महीने ना, तो एक दो क्वेश्चन अगर आ भी गया, या तो तुम लोगों को जो टीचर जिसे पढ़ रहे हो तो वो थ्योरी में वैसे बता देगा तुम लोगों को, और नहीं बता रहे हैं तो भी एक दो क्वेश्चन छोड़ गए तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, सिलेक्शन तुम्हारा फिर भी हो जाएगा, ठीक है। तो ये भैया सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, ये लेके चलो पूरे छह महीने लगातार बिल्कुल डिसिप्लिन के साथ में करो। अब बात आती है यहाँ पर बायोलॉजी के अंदर अपन एनसीईआरटी रीडिंग सीरीज लेके आने वाले हैं, जो जितने ज्यादा तुम लोग कमेंट करोगे उतनी जल्दी हम लेके आएंगे वो एनसीईआरटी रीडिंग सीरीज। और पिछले साल जैसे अपन ने एनसीईआरटी रीडिंग करी थी, बिल्कुल डिटेल एक एक लाइन को समझा था, सेम वैसे इस बार भी समझेंगे। Hindi Medium की मैं बात कर रहा हूं, तो अगर आप Hindi Medium से हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बोलना, ठीक है। तो अगर आप सीरियस हो अपने ड्रीम को लेकर, एमबीबीएस को लेकर, मेडिकल फील्ड को लेकर कि नीट हमें क्लियर करना है और हमें एक कॉलेज के अंदर एडमिशन लेना है, मेडिकल कॉलेज के अंदर हमें एडमिशन लेना है, तो हम बिल्कुल डिसिप्लिन के साथ में भैया लग जाएंगे। कमेंट सेक्शन में करना, कमेंट कर देना कि भैया हम डिसिप्लिन के साथ में लगने वाले हैं, ठीक है, और नीट क्रैक करने वाले हैं। तो डिस्क्रिप्शन अपने कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बोलना कि नीट क्रैक करेंगे, ठीक है। तो वीडियो तुम लोगों को पसंद आया लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ में भी शेयर कर देना। बाकी मिलते हैं लेक्चर्स के अंदर, अपने डिटेल लेक्चर्स चल रहे हैं, जो लोग क्लासेस लेना चाहें यूट्यूब पे फ्री ऑफ कॉस्ट है, क्लासेस ज्वाइन कर लेना, ठीक है। Okay, thank you, thank you so much.